Hello student, welcome to my channel. जैसा कि आप जानते हैं ऑनलाइन पढ़ाई चल रही है और ऑनलाइन पढ़ाई में हमें घर पे रह के पढ़ना है और घर पे रह के हमें बिल्कुल ऐसा अनुभव हो जैसे कि हम क्लास में स्कूल में पढ़ रहे हैं। तो इसी की हमने तैयारी की है और आपके लिए बेहतरीन बढ़िया से बढ़िया वीडियो आपके लिए लाएंगे जिससे आपको जो पूरा चैप्टर बहुत आसानी से समझ में आ सके। तो इस क्रम में आज हम कर रहे हैं चैप्टर स्टार्ट, और कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम उस चैप्टर का फुल वे से कंसेप्ट आपको देते हैं। तो एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम आपको देंगे इस एक्सरसाइज का फुल वे से कंसेप्ट। तो चलिए चलते हैं बोर्ड पे।
तो आज हम आपको करा रहे हैं प्रश्नावली 4.2 का क्वेश्चन नंबर दो से आगे। तो क्वेश्चन नंबर एक हम करा चुके हैं, अगर वो आपको करना है तो कॉर्नर में आई बटन है, आप वहाँ से भी उसको कर सकते हैं या वीडियो के अंत में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी क्वेश्चन फर्स्ट के सभी पार्ट का सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू को स्टार्ट। तो देखिए पहला क्वेश्चन यानी दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। करने से पहले इसको हम बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। उदाहरण एक में दी गई समस्या को हल कीजिए। देखिए ये उदाहरण एक जो दिया हुआ है एनसीईआरटी को वो ये है। पहला है जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, दोनों पाँच पाँच कंचे खो देते हैं। अब देखिए टोटल जो 45 कंचे हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी हम इसमें लैंग्वेज लिखेंगे। तो कितने कंचे हैं इनके पास, तो पहले हमने मान लेते हैं, माना जॉन के पास कंचों की संख्या बराबर एक्स, तब जीवंती के पास कंचों की संख्या बराबर हो जाएगी 45 माइनस एक्स, क्योंकि टोटल कितने हैं 45। तो इस बात को मैं लिख देता हूँ। तो देखिए इसकी लैंग्वेज हमने लिख दी है। सबसे पहले क्या था, जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं। तो हम मान लेते हैं माना जॉन के पास जो कंचों की संख्या है वो कितनी है, एक्स है। क्योंकि टोटल 45 है तो जीवंती के पास जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे 45 माइनस एक्स। ठीक है, तो जॉन के पास हो गए एक्स कंचे और जीवंती के पास जो हो गए वो 45 माइनस एक्स हो गए। अब क्या है, इन दोनों के ही पाँच पाँच कंचे हो जाते हैं। तो इसका मतलब यह है कि जॉन के पास से भी पाँच कंचे कम हो जाएंगे। पहले जॉन के पास एक्स कंचे थे और उसके पाँच कंचे खो गए, तो अब जॉन के पास कितने बचेंगे, एक्स माइनस के फाइव कंचे। इसी तरह से जीवंती के पास पहले जो है पैंतालीस माइनस एक्स कंचे थे और पाँच खो गए। खोने का मतलब यह है इसमें से पाँच माइनस करना है, तो अब उसके बाद बचेंगे चालीस माइनस एक्स। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन आगे क्या कह रहा, उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। तो यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार यानी कि जो प्रश्न में दिया है, क्या दे रखा है कि इन दोनों का जो गुणनफल है, किसका, जो अभी ताज़ा ताज़ा निकाला हमने, एक्स माइनस फाइव और चालीस माइनस एक्स। ठीक है, इनका जो गुणनफल है वो कितना है, 124।
तो अब हमें करना क्या, हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कंचे थे, यानी हमें x और 45 माइनस एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो इसके लिए हम इसकी गुणा करेंगे। तो देखिए जब हम x से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा चालीस एक्स और माइनस का एक्स स्क्वायर और पाँच पाँच चौक बीस यानी दो सौ और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस पाँच एक्स और एक सौ चौबीस। ठीक है, इसको पक्षांतर कर लेते हैं, यानी कि ये हो गया माइनस एक्स स्क्वायर, ये पाँच एक्स है चालीस एक्स, ये हो जाएगा पैंतालीस एक्स और ये दो सौ इधर आके एक सौ चौबीस इसमें और जुड़ जाएंगे तो ये हो जाएगा दो सौ और एक सौ चौबीस और जुड़ेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ चौबीस। ठीक है, अब देखिए ये माइनस थोड़ा शुरू में अच्छा नहीं लगता है तो हम इसे माइनस से गुणा करेंगे। तो जब हम माइनस से गुणा करेंगे तो ये जो है जो प्लस वाले हैं वो माइनस हो जाएंगे और माइनस वाले प्लस हो जाएंगे। तो आप इस तरह से पूरी इक्वेशन में साइन चेंज कर सकते हो। तो ये देखिए आ गया। अब हमें क्या करने हैं, इसके फैक्टर करने हैं, कुछ ऐसे टुकड़े करने हैं कि अब देखिए यहाँ पे प्लस का निशान आया है, यानी जोड़ के तीन सौ चौबीस गुणा करके तीन सौ चौबीस आना चाहिए और जोड़ के जो आना चाहिए वो पैंतालीस आना चाहिए। यानी तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तीन सौ चौबीस के पहले यहाँ टुकड़े कर लेंगे। ठीक है, इससे हमें पता लगा, देखिए तीन सौ चौबीस टुकड़े करेंगे हम तो दो एकम दो, दो छंग बारह, दो तीन चार और ये दो अट्ठे सोलह। अब देखिए यहाँ से अब तीन से काट देंगे, तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, तीन नम सत्ताईस और तीन तिया नौ। अब इसी में देखना हमें, अब इसमें ढूंढना कि किस तरह से करेंगे जोड़ पैंतालीस से जाए। तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और दो दूनी चार तिया बारह, बारह और सत्ताईस कितने होते हैं, बारह सत्ताईस ये भी नहीं बैठा, तो दो दूनी चार तिया बारह तिया छत्तीस और तीन तिया नौ, देखिए छत्तीस और नौ हो गया। कैसे हुआ, दो या दो चार या बारह या छत्तीस और ये वाले। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका एक्स स्क्वायर पैंतालीस को लिखेंगे छत्तीस माइनस के नौ एक्स और प्लस के तीन सौ चौबीस। ठीक है, तो अब यहाँ से एक्स स्क्वायर माइनस के छत्तीस एक्स माइनस के नौ एक्स और प्लस के तीन सौ चौबीस इक्वल टू जीरो। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से कलर चेंज कर लेता हूँ जिससे दिखाई दे जाए, खुसर फुसर नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से एक्स कॉमन ले लें, एक्स कॉमन लेंगे, क्या बचेगा एक्स माइनस के छत्तीस और यहाँ से क्या कॉमन लिया हमने, माइनस का नौ कॉमन ले लिया। तो तीन अट्ठे चौबीस, तीन नम सत्ताईस, नहीं सॉरी नौ तीन सत्ताईस और कितना बचा चार, नौ नौ तीन सत्ताईस, पाँच बचा, नौ छंग चौवन। तो यहाँ से देखिए x माइनस के छत्तीस कॉमन आ गए दोनों में, दूसरे ब्रैकेट में बचा x माइनस के नौ। ठीक है, तो यहाँ से एक बार पहले वाले को जीरो के बराबर रखेंगे और दूसरा वाले को भी जीरो के बराबर रखेंगे। तो x की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई यहाँ पे, छत्तीस और एक आ जाएगी नौ। ठीक, तो वही x की यानी कि जॉन के पास जो कंचों की संख्या थी वो कितनी थी, नौ। तो जीवंती के पास कितने हो जाएगी, पैंतालीस माइनस एक्स, यानी कि नौ, पैंतालीस में से नौ माइनस कर दो यानी छत्तीस। तो नीचे लास्ट में लाइन लिख देंगे, अतः जॉन के पास कंचों की संख्या बराबर नौ और जीवंती के पास कंचों की संख्या बराबर हो जाएगी पैंतालीस माइनस नौ यानी कि छत्तीस। ठीक है, ये वाली लाइन आप लास्ट में लिख देंगे। चलिए इसी का आप जो दूसरा पार्ट है उसे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट आपके सामने है। क्वेश्चन क्या पहले समझ लेते हैं। एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है, तो मान लिया कितने खिलौने निर्मित कर रहा है, एक्स निर्मित कर रहा है एक दिन में। ठीक है, प्रत्येक खिलौने का मूल्य रुपए में पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त होता है। तो एक दिन में जो खिलौने निर्माण होंगे उसका मूल्य कितना हो जाएगा, यानी पचपन में से हमें क्या करना, जितने एक दिन में खिलौने निर्माण करें वो माइनस कर देंगे। यानी कि एक, देखिए एक दिन में खिलौने निर्माण हुए एक्स और प्रत्येक खिलौने का मूल्य यानी एक खिलौने का जो मूल्य है वो कितना, पचपन माइनस एक्स। पचपन माइनस एक्स क्यों, क्योंकि एक दिन में जितने खिलौने बनेंगे वो संख्या पचपन से माइनस कर दें, ठीक है, तो इतने एक दिन में जो बनेगा खिलौने यानी एक खिलौने का मूल्य हो जाएगा पचपन माइनस एक्स। ठीक, किए गए खिलौने की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। ठीक है, किसी एक दिन कुल निर्माण लागत सात सौ पचास। अब देखिए खिलौने कितने बने, एक कुटीर उद्यम एक दिन में कुछ खिलौने, खिलौने बने एक्स और एक खिलौने की लागत कितनी है, पचपन माइनस एक्स। ठीक है, तो टोटल इन सब का दे रखा हमें सात सौ पचास। जरा ध्यान दें, कुल खिलौने कितने बने ए और एक खिलौने का मूल्य इतना। जैसे मान लीजिए हमारे पास पाँच खिलौने हैं और एक खिलौने का मूल्य दो रुपये है, तो कुल मूल्य कितना हो जाएगा, दस रुपये। ठीक है, एक खिलौने का मूल्य कितना, दो रुपये, कुल खिलौने कितने, पाँच, तो दस रुपये। इसी तरह से एक खिलौने का मूल्य कितना, पचपन माइनस एक्स, और कुल खिलौने कितने बने एक्स, तो इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो किसके बराबर आएगा, सात सौ पचास, यानी सात सौ पचास रुपये बैठ जाएंगे। ठीक है, अब मैं इसी को लैंग्वेज के रूप में थोड़ा लिख देता हूँ। देखिए लैंग्वेज हमने लिख दी है, एक दिन में निर्मित खिलौने, तो एक दिन में हमने कितने खिलौने माने थे, एक्स। ठीक है, और एक खिलौने का मूल्य कितना हो जाएगा, पचपन माइनस एक्स, यानी एक दिन में कितने खिलौने का हुए, पचपन माइनस एक्स। और प्रश्न अनुसार हमें क्या दे रखा, इनका जो गुणनफल है यानी कि कुल जो लागत है एक्स इंटू कितनी आएगी, पचपन माइनस एक्स, पचपन माइनस एक्स, यानी कि क्या था इसमें, किसी एक दिन में कुल निर्माण लागत ये है। ठीक है, मान लीजिए एक खिलौने पे, जैसे हमने एग्जाम्पल देके बताया था, एक खिलौने पे निर्माण दो रुपये है तो पाँच खिलौने पे जो लागत हो जाएगी, एक खिलौने की जो लागत दो रुपये तो पाँच खिलौने की लागत हो जाएगी दस रुपये। तो यहाँ कितनी दे रखी है, सात सौ पचास रुपये।
तो अब हम पता लगा लेंगे कि एक दिन में कितने खिलौने बने और एक खिलौने का मूल्य कितना है। इसको अंदर गुणा कर देते हैं, अंदर गुणा करेंगे आएगा पचपन एक्स माइनस के एक्स स्क्वायर इक्वल टू सात सौ पचास। पक्षांतर कर लेते हैं, राइट में ले जाएंगे सबको, एक्स और माइनस के सात सौ पचास, ठीक है। अब इसे गुणनखंड, तो सात सौ पचास के हम यहाँ पे टुकड़े कर देते हैं। देखिए सात सौ पचास के टुकड़े, तो पाँच से काट लेते हैं, पाँच के पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, फिर पाँच से पाँच तिया पंद्रह और पाँच छंग तीस और ये दो तिया छः। <clears throat> अब कुछ ऐसा करना है, यहाँ देखिए माइनस चिन्ह है, यानी घटा के जो ला, आपको घटा के पचपन आना चाहिए, गुणा करके सात सौ पचास। तो पाँच पंजे पच्चीस तिया पचहत्तर, पाँच पंजे पच्चीस पंजे नहीं, पाँच पंजे पच्चीस दूनी पचास, पाँच पंजे पच्चीस दो तिया छः पंजे तीस, ये नहीं बढ़ा, पाँच तिया पंद्रह पंजे पचहत्तर, पचपन आना चाहिए। पाँच पंजे पच्चीस तिया पचहत्तर, पाँच दूनी दस, पाँच टुकड़े सही करें हमने, पाँच एक पाँच, पाँच पंजे पच्चीस जीरो, पाँच तिया पंद्रह जीरो, पाँच छः तीस, दो तिया छः सही है। तो ये बैठ रहा है पाँच पंजे पच्चीस दूनी पचास, ये नहीं बैठ रहा, पाँच दूनी दस पंजे पचास, पाँच तिया पंद्रह, दो पंजे दस या तीस, पचपन आना चाहिए। कितना आ रहा हमारे पास, पचपन एक्स छः, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पचास ये भी नहीं बैठ रहा, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर माने दस, पैंसठ आ रहा है, यहाँ पर आना चाहिए पचपन। तो देखता हूँ मैं इसको। अच्छा यहाँ पर देखिए ये मिस्टेक हो गई थी, ये जब हम राइट हैंड साइड में ले गए तो ये प्लस था, ठीक है, तो प्लस होने से क्या होगा, अब हमें प्लस करके लाना, तो प्लस करके कैसे आएगा, देखिए पाँच दूनी दस या तीस ही आ रहा, दस या तीस और पाँच पंजे पच्चीस, तो ये प्लस माइनस की मिस्टेक हो गई थी। तो एक्स स्क्वायर और यहाँ पर कितना आ जाएगा इसको, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच दूनी दस या तीस, यानी कि तीस प्लस के पाँच, पच्चीस, ठीक है, सात सौ पचास। अब यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर तीस एक्स माइनस के पच्चीस एक्स और प्लस सात सौ पचास। अब यहाँ से देखिए एक्स कॉमन ले लेंगे, तो एक्स हमने यहाँ से कॉमन लिया तो एक्स माइनस के तीस आया और यहाँ से पच्चीस कॉमन ले लिया, ये आ जाएगा एक्स माइनस के पच्चीस तिया पचहत्तर आ गया। अब हम इसको और सॉल्व कर लेते हैं, एक्स माइनस तीस और ब्रैकेट में बचा एक्स माइनस पच्चीस, एक बार ये बराबर जीरो, एक्स माइनस तीस इज इक्वल टू जीरो और एक्स माइनस पच्चीस इज इक्वल टू ज़ीरो. तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया, तीस, यहाँ से आ जाएगा एक्स इज इक्वल टू पच्चीस। ठीक है, तो अब हमें आंसर क्या हुआ हमारा, यानी एक दिन में कितने खिलौने बनने हैं, पच्चीस बनने हैं, और एक खिलौने का मूल्य कितना हो जाएगा, पचपन माइनस एक्स यानी कि तीस। तो एक दिन में, एक दिन में बने खिलौने, बने खिलौने कितने खिलौने बराबर कितने हो गए, पच्चीस। और प्रत्येक खिलौने की कीमत मूल्य कितना हो जाएगा, मूल्य हो जाएगा पचपन माइनस एक्स यानी कि पचपन माइनस पच्चीस यानी कि तीस रुपये। तीस रुपये क्या हो जाएगा इसका मूल्य हो जाएगा। यानी एक दिन में जो है पच्चीस खिलौने बनना है और एक खिलौने का जो मूल्य है वो कितना है, तीस रुपये। ठीक, अब देखिए इसी तरह अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया है। क्या है क्वेश्चन नंबर तीन, पहले इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं। ऐसी दो संख्याएं ज्ञात की जिनका योग सत्ताईस और गुणनफल एक सौ बयासी। तो मान लेते हैं इसके अंदर, तो माना दोनों दो संख्याएं संख्याएं ठीक है, मान लेंगे योग सत्ताईस है तो एक संख्या मान लेते हैं एक्स, दूसरी कितनी हो जाएगी सत्ताईस माइनस एक्स, कितनी हो जाएगी दूसरी सत्ताईस माइनस एक्स। ठीक है, माना दो संख्याएं एक्स एक्स सत्ताईस माइनस एक्स है, गुणनफल कितना एक सौ बयासी। यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार जो गुणनफल है यानी कि एक्स गुणा सत्ताईस माइनस एक्स, क्योंकि दोनों का योग सत्ताईस है, बराबर कितना है एक सौ बयासी। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, एक्स की गुणा गुणा करेंगे तो ये आएगा सत्ताईस एक्स और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और एक सौ बयासी। अब देखिए पक्षांतर कर लेते हैं, जैसे पहले क्या राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे, ये माइनस का सत्ताईस एक्स हो जाएगा और ये प्लस का। अब इसके फैक्टर, अब देखिए यहाँ प्लस करके हमें क्या लाना है सत्ताईस, तो एक सौ बयासी के हमें टुकड़े करने हैं और प्लस करके कितना आना चाहिए सत्ताईस आना चाहिए, तो इसके हम टुकड़े कर लेंगे एक सौ बयासी के, तो ये आ जाएगा तेरह और चौदह। ठीक है, आप इसके टुकड़े करके देख सकते हो, ये आ जाएगा तेरह प्लस चौदह, जो तेरह चौदह हो जाएगा सत्ताईस। जब इनकी आपस में गुणा करोगे तेरह चौका बावन, तेरह एकम तेरह, पाँच अट्ठारह, ये आ जाएगा।
अब देखिए यहाँ से एक्स स्क्वायर माइनस के तेरह एक्स माइनस के चौदह एक्स और प्लस के एक सौ बयासी is equal to zero. तो यहाँ से देखिए एक्स कॉमन ले लेंगे, कितना बचेगा एक्स माइनस तेरह, यहाँ चौदह कॉमन लेंगे, क्या एक्स माइनस चौदह एकम चौदह, चौदह तेरह बयालीस। तो देखिए एक्स माइनस तेरह दोनों में से कॉमन आ जाएगा, एक्स माइनस चौदह। तो एक बार ये बराबर जीरो पहला और एक बार दूसरा वाला जीरो। तो यहाँ से एक्स और आ कितना आ गया, एक आ गया तेरह और एक आ गया चौदह। ठीक है, कोई सा भी आप ले सकते हो। तो दो संख्याएं क्या हो जाएंगी, एक तो तेरह हो जाएगी, दूसरी सत्ताईस में से तेरह घटा देंगे यानी चौदह। तो नीचे लिख देंगे अतः दोनों संख्याएं, लिखेंगे अतः दोनों संख्याएं, दो संख्याएं, दो संख्याएं क्या क्या हुई, पहली हो गई x is equal to, आप तेरह ले लीजिए चाहे चौदह ले लीजिए, दूसरी हो जाएगी सत्ताईस माइनस तेरह, यानी कि वही आती है जो दूसरा वाला आंसर होता है चौदह। दो संख्याएं कौन सी हो गई, तेरह और चौदह। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे आ चुका है। तो पहले हम इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, दो क्रमागत धन पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनका योग तीन सौ पैंसठ है। तो क्रमागत धन पूर्णांक क्या होते हैं, तो क्रमागत धन पूर्णांक का मतलब यह है कि जैसे मैं लिया क्रमागत धन पूर्णांक का मतलब यह है, जैसे एक संख्या तीन है तो दूसरी क्या हो, चार हो। अब मालूम तो है नहीं, तो मान लेते हैं माना क्रमागत धन पूर्णांक क्या है, एक एक्स और एक्स प्लस वन है। ठीक है, ऊपर लिख देंगे माना क्रमागत धन पूर्णांक एक्स व एक्स प्लस वन है। अब इनके वर्गों का योग कितना, तीन सौ पैंसठ। तो प्रश्न अनुसार क्या दे रखा, प्रश्न अनुसार इनके वर्गों का योग यानी कि एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इनके वर्गों का योग कितना दे रखा है, तीन सौ पैंसठ। ठीक है, यहाँ लिख दें ऊपर माना संख्याएं दो क्रमागत धन पूर्णांक एक्स व एक्स प्लस वन है। अब देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पे, तो एक A square plus B square यानी वन का स्क्वायर प्लस के two A B X into one. ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे, कितना हो जाएगा ये टू एक्स स्क्वायर और ये प्लस का टू एक्स। अब ये तीन सौ पैंसठ ये वन है, इधर आके एक कम हो जाएगा तीन सौ चौंसठ। अब यहाँ से देखिए दो कॉमन ले लेते हैं, दो कॉमन यानी दो से इसको भाग दे देंगे पूरी समीकरण को, तो दो एकम दो और ये हो जाएगा दो अट्ठे सोलह, ये आ गया। अब हम इसके क्या है टुकड़े करेंगे, तो हमें इस तरह से इसके टुकड़े करने हैं कि घटा के जो है माइनस चिन्ह क्या बताता है, घटा घटा के एक आना चाहिए और गुणा करके आना चाहिए एक सौ बयासी। तो ये होंगे चौदह माइनस तेरह। आप आराम से करके देखिए, तरीका मैंने बता ही दिया है। यहाँ चौदह माइनस तेरह। अब देखिए, देखो चौदह तीन बयालीस और चौदह कम चौदह और चार अठारह, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे ये हो जाएगा चौदह एक्स माइनस के तेरह एक्स माइनस एक सौ बयासी is equal to zero. अब देखिए यहाँ से कॉमन ले लीजिए, क्या कॉमन है, यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे, एक्स प्लस के चौदह, यहाँ माइनस के तेरह कॉमन ले लेंगे, एक्स माइनस के आएगा चौदह। एक बार ये बराबर जीरो, एक्स प्लस चार इज इक्वल टू चौदह इज इक्वल टू जीरो, और दूसरा क्या आएगा एक्स माइनस तेरह इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ एक लाइन और बढ़ा देता हूँ मैं, एक्स प्लस चौदह और एक्स माइनस तेरह। तो यहाँ से क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आ जाएगी एक माइनस चौदह। तो भाई माइनस तो हो नहीं सकती संख्या, कौन सी हो जाएगी, एक्स बराबर एक हो जाएगी तेरह। तो आंसर क्या हुआ, दो क्रमागत संख्याएं हो जाएंगी तेरह व चौदह। आंसर हम क्या लिखेंगे, अतः दो क्रमागत संख्याएं तेरह व चौदह, ये लिखेंगे आंसर। ठीक है, लास्ट में लिखेंगे अतः दो क्रमागत संख्याएं तेरह व चौदह। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर आ गया है। एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई उसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। तो देखिए समकोण त्रिभुज कुछ इस टाइप का होता है। आप क्या करा, एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई ये वाली, ठीक है, ऊंचाई उसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। अगर आधार x है तो ऊंचाई कितनी हो जाएगी, x माइनस के सात, यानी सात सेंटीमीटर कम है। कर्ण कितना है, तेरह है। तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या x और x माइनस सेवन की वैल्यू निकालनी है। तो पहले हम लैंग्वेज लिख देते हैं, क्या लिखेंगे, माना समकोण त्रिभुज का आधार, ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, पाँच, तो लिख देते हैं माना समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज का आधार, आधार बराबर कितना मान लिया हमने, x। तब ऊंचाई या ऊंचाई कह दो या लंब कह दो, बात एक ही है। ऊंचाई कितनी हो जाएगी, x माइनस के सेवन, ठीक है। और कर्ण कितना दे रखा हमें, कर्ण दिया हुआ है तेरह। और हम जानते हैं समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय से, किससे, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय क्या है, पाइथागोरस प्रमेय से होता है कर्ण का जो वर्ग होता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग, लंब या ऊंचाई कह दो, ठीक है, बात एक ही होती है। तो देखो कर्ण कितना है हमारे पास, तेरह, आधार कितना है एक्स, लंब कितना है यानी ऊंचाई कितनी है एक्स माइनस के सेवन। अब इसको सोल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो देखिए तेरह का वर्ग होता है वन सिक्सटी नाइन और यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर से ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर माइनस के टू ए बी, ए के स्थान पर एक्स और बी के स्थान पर सात। तो इसको हम सोल्व कर लेते हैं और वन सिक्सटी नाइन ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, सात सत्ते कितना होता है उनचास, सात सत्ते उनचास, और ये हो जाएगा चौदह एक्स। तो पक्षांतर कर लेंगे, देखिए ये हो गया two x square, right hand side में ले जाएंगे माइनस के चौदह एक्स और ये उनचास, उनचास इसमें से और माइनस कर देंगे, इधर आके ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का उनचास, यहाँ कर देते हैं। देखिए तो आप क्या बचा है यहाँ पे, ये बचा टू एक्स स्क्वायर माइनस के चौदह एक्स उनचास, नौ में से नौ गए जीरो और ये सोलह में से चार गए बचा बारह। ठीक है, दो से और भाग लगा दो, तो दो से भाग लगाएंगे, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह और दो छः बारह, ये आ गया। अब इसकी गुणनखंड करो, अब देखिए घटा के लाना है, घटा कितना आना चाहिए सात, तो बारह पंजे साठ, यानी कि बारह में से पाँच माइनस कर दो। ठीक है, क्या करना है हमें, बारह में से पाँच माइनस करना। तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर माइनस के बारह एक्स माइनस बारह बारह माइनस है, ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस के साठ इज इक्वल टू जीरो। यहाँ से देखिए क्या कॉमन है, एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस के बारह और यहाँ से पाँच कॉमन ले लेते हैं, एक्स माइनस बारह, तो एक्स माइनस बारह और एक्स माइनस प्लस पाँच। तो देखिए यहाँ से क्या जाएगा, एक्स माइनस बारह बराबर जीरो और एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक बारह आ जाएगी और x की वैल्यू एक आ जाएगी माइनस पाँच। तो माइनस पाँच वाली तो छोड़ देंगे। तो हमसे क्या पूछा, x, x का मतलब आधार, तो आधार कितना हो गया इसका, आधार बराबर हो गया बारह और ऊंचाई, ऊंचाई कितनी हो गई, ऊंचाई कितनी है x माइनस के सात, यानी बारह माइनस सात, ये आ गई ऊंचाई इसकी पाँच, पाँच मात्रक, ठीक है। अगर सेंटीमीटर लिखा हो तो सेंटीमीटर लिख देंगे, सेंटीमीटर लिखा हो तो सेंटीमीटर लिख दिया, देखिए, ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, छठा क्वेश्चन। देखिए छठा क्वेश्चन क्या, पहले हम इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते हैं। एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तन निर्माण करता है, तो मान लीजिए एक दिन में जो कुटीर उद्योग ने बर्तन निर्माण करे वो एक्स करे, ठीक है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग के निर्माण की लागत रुपए में उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दुगने, तो कितने बर्तन निर्माण करें एक्स, तो इसका दुगना कितना हो जाएगा टू एक्स से तीन अधिक, तीन अधिक है। देखिए ये जो हमने अभी क्वेश्चन नंबर दो का सेकंड पार्ट किया था उसकी तरह है बिल्कुल, ठीक है। तो एक दिन में कितने बर्तन बनना है एक्स, और एक बर्तन की कीमत कितनी है, जितने बर्तन बने उसके दुगने से तीन ज़्यादा है, यानी एक बर्तन की कीमत इतनी है और एक दिन में इतने बर्तन बने। उस दिन कुल निर्माण की लागत नब्बे रुपये है, तो कुल निर्माण कैसे निकलेगा, एक्स की हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे इससे, तो कुल निर्माण निकल के आ जाएगा, यानी टू एक्स प्लस थ्री, इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका जो है लागत निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिया जा रहा है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि क्या इसका आंसर आया, ठीक है। तो सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे जिससे इसके आंसर मैच हो जाए कि क्या इसका आंसर आ रहा है। तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर जो हमने शुरू में कराया क्वेश्चन नंबर दो का सेकंड पार्ट, उसी की तरह करना है, इसको बस अंदर मल्टीप्लाई करके इसके गुणनखंड कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए exercise 4.2 हमने पूरी कंप्लीट कर दी है। हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, जो बच्चे हाई स्कूल में पढ़ रहे हैं इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ आपको चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप का ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। कहाँ पर दिया हुआ है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जहाँ आप वीडियो देखते हैं उसके नीचे इस टाइप का एक बटन होता है, जैसे ये दबाएंगे तो यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगा, ठीक है। इस लिंक को टच करके आप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। उस ग्रुप में हम जो है करंट अपडेट और उसके सॉल्यूशन का पीडीएफ वो उसके अंदर डालते रहते हैं। कोई भी नई चीज़ आपको मिलेगी तो उस ग्रुप में डाल दी जाएगी। कोई भी आपके इन्फॉर्मेशन होगी आपके लिए वो हम उस ग्रुप में डाल सकते हैं, तो आप उस ग्रुप से जुड़ सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।